नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अतुल श्रीवास्तव और स्वागत है आपका Nexus GS में। आज जानेंगे इंदिरा गांधी जी ने भारत में राष्ट्रीय आपातकाल कब और क्यों लगाया था। आपातकाल होता क्या है, आपकी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से इसमें क्या-क्या चीज़ें ऐसी हैं जो पूछी जा सकती हैं। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि भारत जो है एक लोकतांत्रिक देश है और यहाँ पर जनता के द्वारा चुनी गई जो सरकार होती है वो देश का शासन चलाती है। लेकिन जब देश में कुछ परिस्थितियाँ ऐसी पैदा हो जाती हैं जो आ, बोल सकते हैं कि सामान्य नहीं होती हैं, तो राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा भी करनी पड़ती है। और जब हम भारतीय संविधान पढ़ते हैं, जब भारतीय संविधान के बारे में हम लोग देखते हैं, तो आर्टिकल तीन सौ बावन से लेकर आर्टिकल 360 तक आपातकालीन उपबंध किए गए हैं। आपातकालीन स्थिति में केंद्र सरकार जो है वो सर्वशक्तिमान हो जाता है और सभी राज्य सरकार जो है वो आपका केंद्र सरकार के पूर्ण नियंत्रण में आ जाते हैं। अब ये राष्ट्रीय आपातकाल है क्या? जिसने भी लक्ष्मीकांत सर की किताब पढ़ी होगी, राष्ट्रीय आपातकाल के बारे में पढ़ा होगा, पॉलिटी का सेक्शन पढ़ा होगा तो राष्ट्रीय आपातकाल के बारे में पढ़ा होगा। एग्जामिनेशन में, स्टेट लेवल के एग्जामिनेशन में, यूपीएससी में कई बार पूछा जा चुका है राष्ट्रीय आपातकाल के बारे में। तो भारतीय संविधान का जो आर्टिकल तीन सौ बावन है उसमें राष्ट्रीय आपातकाल का प्रावधान है। तो एक पहला तो क्वेश्चन यही बन जाता है, आर्टिकल तीन सौ बावन क्या है, या फिर इस तरह से पूछा जाता है राष्ट्रीय आपातकाल का वर्णन जो है वो कौन से आर्टिकल में किया गया है, महत्वपूर्ण है, पूछा जाता है। तो राष्ट्रीय आपातकाल उस स्थिति में लगाया जाता है जब पूरे देश को या इसके किसी भाग की सुरक्षा को युद्ध अथवा बाह्य आक्रमण अथवा सशक्त विद्रोह के कारण खतरा उत्पन्न हो जाता है। तो भारत में पहला जो राष्ट्रीय आपातकाल है वो इंदिरा गांधी की सरकार ने 25 जून 1975 को घोषित किया था और यह 21 महीनों तक चला था। तो बहुत लंबा टाइम पीरियड था। डेट कौन सी थी ये पूछी जाती है आज भी आपके एग्जामिनेशन में, तो 25 जून 1975 को घोषित किया गया था। अभी जो आपका 25 जून 2020 गई है तो 45वीं नंबर की वर्षगांठ मनाई गई है। और अब इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग और बैकग्राउंड के बारे में जानते हैं कि उस समय के पहले या फिर आपातकाल लगने से पहले देश का राजनीतिक माहौल क्या था, ऐसी कौन सी स्थितियाँ या फिर परिस्थितियाँ बनी थी जिसकी वजह से राष्ट्रीय आपातकाल लगाया गया था। जैसा कि अब भी आप देख रहे हैं बैंकों की मर्जिंग हो रही है। उस समय इंदिरा गांधी द्वारा 1969 में 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया और राष्ट्रीयकरण करने से भारत के बैंकों पर अमीर घरानों का कब्जा खत्म होने और प्रीवी पर्स जो आपका राज परिवारों को मिलने वाला भत्ता होता है उसको खत्म करने जैसे फैसलों से इंदिरा की जो इमेज है वो गरीबों के मसीहा के रूप में बन गई थी।
अब गरीबी हटाओ का एक नारा आया, या पूछा भी जाता है आपके एग्जामिनेशन में, तो अपने सलाहकार और जो हिंदी के प्रसिद्ध कवि रहे हैं श्रीकांत वर्मा साहब, इनके द्वारा दिए गए गरीबी हटाओ के नारे ने देश में इंदिरा की छवि गरीबियों के मसीहा के रूप में पक्का किया था। अब लोगों को लग रहा था कि सिर्फ इंदिरा ही गरीबों के लिए लड़ रही हैं, और यही एक बहुत बड़ा कारण था कि मार्च 1971 में देश में आम चुनाव हुए तो कांग्रेस पार्टी को जबरदस्त सीट मिली। कुल 518 सीट थी, जिसमें कांग्रेस को दो तिहाई से भी ज्यादा मतलब तीन सौ बावन सीटें हासिल हुई थी। तो इस चुनाव में इंदिरा गांधी भी उत्तर प्रदेश की रायबरेली लोकसभा सीट से करीब एक लाख से भी ज्यादा वोटों से चुनी गई थी और उस समय उनके जो प्रतिद्वंदी थी संयुक्त सोशलिस्ट पार्टी के प्रत्याशी थे राजनारायण, उनको हराया था। तो किसको हराया था ये तो वैसे एग्जामिनेशन में नहीं पूछा जाता, लेकिन इनसे रिलेटेड काफी चीजें हैं। राजनारायण साहब जो थे वो उत्तर प्रदेश के वाराणसी के प्रखर समाजवादी नेता थे। उनके इंदिरा गांधी से कई मसलों पर नीतिगत मतभेद भी थे और इसीलिए वे कई बार उनके खिलाफ रायबरेली से चुनाव भी लड़े और हारते रहे। 1971 की बात है, उन्हें हार का मुंह देखना पड़ा, लेकिन उन्होंने इंदिरा गांधी की इस जीत को इलाहाबाद हाई कोर्ट में चुनौती दी और यहीं से शुरू होता है देश में राजनीतिक उथल-पुथल का दौर। तो कोर्ट का निर्णय क्या था, वो इंदिरा के खिलाफ था। देखिए, राजनारायण के वकील की कोर्ट में वकील थे प्रसिद्ध वकील शांति भूषण साहब, जिनका नाम होपफुली सभी लोग जानते होंगे। हाईकोर्ट में दायर अपनी याचिका में राजनारायण ने इंदिरा गांधी पर सरकारी मशीनरी और संसाधनों के दुरुपयोग और भ्रष्टाचार का आरोप लगाया था और यह मामला जो है राजनारायण बनाम उत्तर प्रदेश नाम से जाना जाता है। तो वकील शांति भूषण ने सरकारी मशीनरी का उपयोग सिद्ध करने के लिए उदाहरण किया कि प्रधानमंत्री के सचिव यशपाल कपूर ने राष्ट्रपति द्वारा उनका इस्तीफा मंजूर होने से पहले ही इंदिरा गांधी के लिए काम करना स्टार्ट कर दिया था, जो कि सरकारी मशीनरी के दुरुपयोग का एक पुख्ता सबूत था। और उस समय इलाहाबाद हाईकोर्ट के जज थे जगमोहन लाल सिन्हा। इन्होंने अपने फैसले में माना कि इंदिरा गांधी ने सरकारी मशीनरी और संसाधनों का दुरुपयोग किया और इसीलिए जनप्रतिनिधित्व कानून के अनुसार सांसद उनका चुना जाना अवैध है। ठीक है, अब आपको स्क्रिप्ट समझ में आ रही होगी कि क्या एक बहुत बड़ा रीजन था जिसकी वजह से उस टाइम पे प्रॉब्लम बढ़ी। तो अदालत ने साथ ही अगले छह साल तक उनके कोई भी चुनाव लड़ने पर रोक लगा दी और ऐसी स्थिति में इंदिरा गांधी के पास राज्यसभा में जाने का रास्ता भी नहीं बचा था। अब उनके पास प्रधानमंत्री पद छोड़ने के सिवा कोई दूसरा रास्ता ही नहीं था। तो हालाँकि अदालत ने कांग्रेस पार्टी को थोड़ी सी राहत देते हुए नई व्यवस्था अर्थात नया प्रधानमंत्री बनाने के लिए तीन हफ्तों का टाइम दिया।
अब इस समस्या को हल करने का प्रयास कैसे हुआ, किस तरह से सॉल्व करने की बात हुई? तो इस समय देश में India is Indira Indira is India का माहौल था और ऐसे माहौल में इंदिरा के होते हुए किसी और को प्रधानमंत्री कैसे बनाया जा सकता था। साथ ही इंदिरा अपनी पूरी पार्टी में किसी पर भी विश्वास करती ही नहीं थी। और इस संकट के समय कांग्रेस के जो तत्कालीन अध्यक्ष थे डी के बरुआ, इन्होंने इंदिरा गांधी को सुझाव दिया कि अंतिम फैसला आने तक वे कांग्रेस की अध्यक्ष बन जाएं और उन्हें प्रधानमंत्री का पद सौंप दें। पत्रकार थे इंदिरा मल्होत्रा, उनके अनुसार जब प्रधानमंत्री आवास पर यह चर्चा चल रही थी उसी समय वहां पर संजय गांधी आ गए। उन्होंने अपनी मां को कमरे से बाहर ले जाकर सलाह दी कि इस्तीफा ना दें। उन्होंने इंदिरा गांधी को समझाया, यदि उन्होंने प्रधानमंत्री का पद किसी और को दिया तो फिर वह व्यक्ति इसे नहीं छोड़ेगा और आपके द्वारा पार्टी में जो पार्टी बनाई गई है उस पर उसकी पकड़ बन जाएगी। तो इंदिरा गांधी जो थी अपने बेटे के तर्क से सहमत हो गई और उन्होंने तय किया कि वे इस्तीफा देने के बजाय करीब तीन हफ्तों की मिली मोहलत का फायदा उठाएंगी और इस फैसलों को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती देंगी। तो इस केस की सुनवाई जज जस्टिस we are Krishna Iyer ने की थी और जज साहब ने अपने फैसले में कहा कि वे इलाहाबाद हाईकोर्ट के फैसले पर पूर्ण रोक नहीं लगाएंगे। सुप्रीम कोर्ट ने इंदिरा को प्रधानमंत्री बने रहने की अनुमति तो दे दी, लेकिन कहा कि वे अंतिम फैसला आने तक सांसद के रूप में मतदान नहीं कर सकती। अब यहीं पे नाम आता है जयप्रकाश नारायण साहब का। इनका क्या रोल था? देखिए, कोर्ट की उठापटक के बीच में बिहार गुजरात में कांग्रेस के खिलाफ छात्रों का आंदोलन भी स्टार्ट हो गया। बिहार इसमें इस आंदोलन को हवा दे रहे थे जयप्रकाश नारायण साहब। तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अगले दिन यानी 25 जून को दिल्ली के रामलीला मैदान में जयप्रकाश नारायण साहब की रैली थी। जयप्रकाश ने इंदिरा गांधी के ऊपर देश में लोकतंत्र का गला घोटने का आरोप लगाया और रामधारी सिंह दिनकर की एक कविता के अंश सिंहासन खाली करो कि जनता आती है का नारा बुलंद किया। तो जयप्रकाश साहब ने विद्यार्थियों, सैनिकों और पुलिस वालों से अपील की कि वे लोग इस दमनकारी निरंकुश सरकार के आदेशों को ना माने, क्योंकि कोर्ट ने इंदिरा को प्रधानमंत्री पद से हटने को बोल दिया है। बस इसी रैली के आधार पर इंदिरा ने आपातकाल लगाने का फैसला कर दिया। और इनके अलावा इन कारणों ने भी इंदिरा को आपातकालीन लगाने के लिए मजबूत कर दिया। जैसे आपका इंदिरा के खिलाफ पूरे देश में जन आक्रोश भी बढ़ रहा था, इसमें छात्र और जो संपूर्ण विपक्ष है वो आपका एकजुट हो गए थे। कोर्ट के आदेश ने इंदिरा की हालत को पूरी तरह से पंगु बना दिया था, क्योंकि इंदिरा अब संसद में वोट नहीं डाल सकती थी और उनको पार्टी के किसी नेता पर भरोसा नहीं था। इसके अलावा इंदिरा को लगा कि जयप्रकाश के आह्वान पर सेना जो है तख्ता पलट कर सकती है। तो जितनी भी चीजें हैं वो इंदिरा को आपातकाल लगाने का सबसे बड़ा बहाना जो है जयप्रकाश द्वारा बुलाया गया असहयोग जो आंदोलन था वही था। और इसी आधार पर इंदिरा ने 26 जून 1975 की सुबह राष्ट्र के नाम अपने संबोधन में, संदेश में इंदिरा गांधी ने कहा कि जिस तरह का माहौल है, सेना, पुलिस और अधिकारियों के भड़काना, तो देश में एक व्यक्ति अर्थात जयप्रकाश नारायण के द्वारा बनाया गया है और इसमें जरूरी हो गया है कि देश में आपातकाल मतलब नेशनल इमरजेंसी इन इंडिया लगाई जाए ताकि देश की एकता और अखंडता की रक्षा की जा सके। तो इस प्रकार देश में पहला जो राष्ट्रीय आपातकाल है वो 25 जून 1975 में लागू किया गया था, जो कि 21 महीने अर्थात 21 मार्च 1977 तक चला, 1977 तक चला। उस समय देश के राष्ट्रपति कौन थे? फखरुद्दीन अली अहमद साहब। तो इस तरह इंदिरा गांधी द्वारा देश में लगाया गया आपातकाल जो है भारत के राजनीतिक इतिहास की एक अमिट घटना है और उम्मीद है कि अब आप ठीक समझ गए होंगे कि देश में आपातकाल कब और क्यों लगाया गया था। चलिए फिलहाल के लिए इतना ही। Nexus GS को आप यूट्यूब पे फॉलो कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं हमारा चैनल। फेसबुक पे Nexus GS को आप फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा हमारा टेलीग्राम चैनल है, Nexus GS के टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं। यूट्यूब पे उसका लिंक मिल जाएगा और अगर यहाँ पे आपको नहीं मिलता है तो आप गूगल पर भी सर्च करेंगे Nexus GS टेलीग्राम चैनल, आपको मिल जाएगा। Nexus GS के ऑफिशियल फेसबुक पेज पर हमारा टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, तो वहां से आप जाकर सारी पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। चलिए फिलहाल के लिए इतना ही। Thank you so much.